Hello friends, welcome back to my channel. तो आज है संडे और संडे में जैसे कि सभी को छुट्टी रहती है तो आज मेरे बच्चों को भी छुट्टी है। हर संडे मुझे कुछ ना कुछ नया नाश्ता सोचना पड़ता है। नाश्ता ऐसा होना चाहिए जो कि हेल्दी हो, साथ ही साथ टेस्टी और मेरे बच्चे खा सके, ये सब सोच के ही मुझे नाश्ता बनाना पड़ता है। तो आज का जो नाश्ता है वो हेल्दी है, टेस्टी भी है और इसमें मैंने ज्वारी का यूज़ किया हुआ है। ज़्यादातर हम ज्वारी का यूज़ बहुत कम करते हैं, रोटी बनाने के लिए ही करते हैं, बट आज के रेसिपी में मैंने ज्वारी का भी यूज़ किया है। तो रात को मैंने चने की दाल और ज्वारी को ना भीगने के लिए रख दिया था। तो आधा कटोरी मैंने ज्वारी ली थी और आधा कटोरी चने की दाल ली थी। तो सेम ही कटोरी से मेजरमेंट लेना है। तो ये काफ़ी अच्छे से अभी भीग चुकी है, तो इसे ना अब हम पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैंने कुछ लहसुन की कलियाँ डाल दी है, इसके बाद हरी मिर्च डाल दी है और आधा कटोरी सूजी मैंने इसमें ऐड कर लिया है और आधा कटोरी दही है। तो ये दही घर में बनाया हुआ ही है। तो इसको ना अब हम अच्छे से पीस लेंगे। एकदम ना पेस्ट जो है वो एकदम स्मूथ चाहिए, क्योंकि ज्वारी होने की वजह से अगर आप इसको अच्छे से नहीं पीसोगे ना तो वो थोड़ा मोटा मोटा खाते टाइम लगेगा, तो इसलिए अच्छे से पीस लेना है। फिर आपको जो भी वेजिटेबल अच्छे लगते हैं वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने गाजर लिया है, बीटरूट और पोटैटो लिया है। तो यहाँ पे मैंने ग्रेट किया हुआ है, अगर आप चाहो तो छोटे छोटे पीसेस में कट कर सकते हो।
इसमें एक चम्मच ऑयल और स्वादानुसार नमक ऐड कर दिया है।
तो बैटर ज़्यादा होने की वजह से मैंने थोड़ा सा निकाल के रख दिया है। अब इसमें मैंने एक चम्मच इनो सॉल्ट डाल दिया है और थोड़ा सा पानी। तो इस बैटर से आप डोसे बना सकते हैं फ्रेंड्स, या फिर ढोकले, इसको स्टीम भी कर सकते हैं, या फिर मैं जिस तरीके से बना रही हूँ इस तरीके से भी बना सकते हैं। अभी मेरे बेटों को बहुत भूख लगी थी, इसलिए मैंने जल्दी में यही रेसिपी बना ली। तो अभी मैंने जो तड़का पैन होता है उसमें थोड़ा सा ऑयल डाल दिया था और यहाँ पे कलौंजी डाली थी। अगर आपके पास कलौंजी ना हो तो आप तिल भी डाल सकते हैं। फिर बैटर डाल के ना एक साइड पहले अच्छे से पकने देना है। थोड़ा जब क्रिस्पी हो जाएगा तभी उसे चेंज कर लेना है, नहीं तो अंदर से ना वो कच्चा रहता है। तो इसे काफ़ी अच्छे से पकने देना है। तो ये देखिए हमारी रेसिपी बनके रेडी है। तो अभी हम बना रहे हैं चटनी। तो सेम वही चने की दाल और ज्वार को मैंने मिक्सी जार में लिया है। इसके बाद भुना हुआ मूंगफली लिया है, हरी मिर्च ली है और लहसुन। इसके बाद कोथिम्बीर ऐड किए जिसे हरा धनिया बोलते हैं, दही और स्वादानुसार नमक। तो इसकी क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं और इसको अच्छे से मिक्सी में पीस लेना है। अगर आप चाहो तो थोड़ा सा इसमें पानी भी ऐड कर सकते हो अगर आपको लगता है तो।
तो सेम उसी तड़का पैन में मैंने थोड़ा सा ऑयल ले लिया है, इसमें राई और जीरा डाल दिया है आधा आधा चम्मच। फिर कड़ी लीव्स डाल दिए हैं और इस तड़के को अब हम डाल देंगे चटनी के अंदर। और हमारी चटनी भी बनके तैयार है और नाश्ता भी रेडी है। जब भी कोई गेस्ट आए या फिर आप बच्चों को कुछ हेल्दी टिफ़िन में रेसिपी देना चाहते हो तो इसे भी आप बना के बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हो। और ये ना बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और ये गरम ही है, गरम गरम ही मैं इसे कट कर रही हूँ। और देखिए अंदर से भी काफ़ी अच्छे से पक चुका है। और ये ना फ्रेंड्स खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, एक बार ज़रूर ट्राई करना।